नमस्ते दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel Nishantika Parhyar में। आज का जो हमारा टॉपिक है, हम पढ़ने वाले हैं digestion इन मैन। मतलब इंसान के अंदर जो हम खाना खाते हैं वो किधर जाता है, कैसे जाता है, किस तरीके से जाता है और क्या उसके फंक्शन है, वो सब कुछ हम आज इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए आइए शुरू करते हैं। और इसमें जो है हम इसे हम जो है सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ह्यूमन digestion इन मैन। इसको जो है हम ह्यूमन Digestive system भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें सारा का सारा digestion जो सिस्टम होता है वो हम लोग समझेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या होता है कि हम जो भी खाना खाते हैं वो सबसे पहले हम डालते हैं अपनी mouth में, मुंह के अंदर डालते हैं। और जो टंग है वो हेल्प करती है हमारा खाना जो है वो जब हम च्यू करते हैं, चबाते हैं, तो खाना जो है अंदर मुंह के अंदर तो चला जाता है और with the help of teeth ये छोटे छोटे पीसेस में जो है वो टूटता है। जैसे छोटे छोटे पीसेस में टूटता है, जो हमारे mouth के अंदर जो सलाइवरी ग्लैंड है वो सलाइवा प्रोड्यूस करती है। सलाइवा मीन्स जो आ, आ, सिंपल जो अगर वर्डिंग में हम कहें तो थूक जो है वो हमारे मुंह के अंदर जब हम खाना खाते हैं तो वो सलाइवरी ग्लैंड से प्रोड्यूस होता है, जो जिसे हम सलाइवा भी कहते हैं। सलाइवा प्रोड्यूस क्यों होता है? क्योंकि अगर हम खाना खाना हमें पता है कि एक सॉलिड फॉर्म में होता है, जब हम मुंह के अंदर डालते हैं तो वो बिल्कुल वेट हो जाता है। वेट मीन्स के गीला हो जाता है with the help of saliva. अगर सलाइवा उसके अंदर प्रोड्यूस होगा, मिक्सअप होगा, तो वो जो है क्या होगा, गीला होगा और उससे हमें निगलने में आसानी होगी कि हम जैसे ही खाना निगलेंगे, हमारा जो बाइट होगा वो हम जैसे ही मुंह के अंदर डालने की कोशिश करेंगे, निगलने की कोशिश करेंगे तो वो हमें इजी होगा। ठीक है, अगर सॉलिड फॉर्म में होगा तो थोड़ी डिफ़िकल्टी हो सकती है, खाना फंस जाता है कभी कभार ना। तो अगर सलाइवा प्रोड्यूस होता है तो उससे हमें ये प्रॉब्लम नहीं होगी। तो खाना आता है किसके पास? mouth में आता है। mouth में सारा पीसेस में ब्रेक डाउन होकर जो है वो डाल जाता है फेरेंक्स के पास। फेरेंक्स सॉरी फेरेंक्स के पास जो है यहाँ पर जो है एक ढक्कन की तरह एक स्ट्रक्चर होता है जिसे हम क्या कहते हैं, एपिग्लोटिस। ठीक है, ये जो ढक्कन है ये बिल्कुल ये बंद हो जाता है जब खाना मुंह में हम डालते हैं। क्यों बंद हो जाता है? क्योंकि ये वाला जो पाइपलाइन है ये है वाइंड पाइपलाइन, जिसे हम जो है आ, आ, कहते हैं ट्रेकिया भी कहते हैं। ठीक है, ये किसका काम करता है? जो हम सांस लेते हैं वो इस पाइपलाइन से आती है, तो it means कि इसका बंद होना लाजमी है ड्यूरिंग डाइजेस्ट during digestive system. जब खाना मुंह के अंदर आता है तो इसका बंद होना लाजमी है। क्यों? क्योंकि खाना जो है वो oesophagus में जाना चाहिए, ना ही कि वाइंड पाइप में। अगर खाना गलती से भी अगर वाइंड पाइप में चला जाता है तो आप लोगों ने देखा होगा या हमने रियलाइज़ भी किया होगा कि जब हम खाना खाते हैं तो जब हम बात करते हैं तो फ़ौरन से हमें जो है खांसी आ जाती है और हमारा खाना जो है हमें ऐसा फील होता है कि नाक के अंदर चला गया है, ठीक है, थोड़ी मिर्ची लगना स्टार्ट हो जाती है। तो ये कब होता है? जब हमारा खाना जो है उसका थोड़ा सा टेस्ट या थोड़ा सा मटेरियल जो है वो विंड पाइप में चला जाए, ठीक है, तो इसी वजह से हमें जो है खांसी वगैरह आना शुरू हो जाती है। तो इसी वजह से ये वाला जो एपिग्लोटिस वाला जो ढक्कन है, जब हम खाना खाते हैं तो ये जो है ढक्कन आ जाता है वाइंड पाइप के ऊपर, मतलब सांस वाली नली के ऊपर आ जाता है। इसी वजह से खाना जो है बिल्कुल सीधा किधर जाता है, oesophagus में। ये oesophagus है, oesophagus में जो है खाना जाता है। उसके बाद हम इस स्ट्रक्चर में आएंगे। तो हमने ये वाला डिस्कस कर लिया कि mouth के बाद जो है खाना किधर जाता है, फेरेंक्स से होकर। फेरेंक्स एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पर नाक और mouth, नोज़ और mouth की दोनों के पॉइंट जहाँ पर मिलते हैं वहाँ पर उसको जो है हम फेरेंक्स कहते हैं। इसकी मदद से हम इसी वजह से जो है हम मुंह से भी सांस ले पाते हैं और नाक से भी सांस ले पाते हैं। नीचे चलते हैं, फिर आता है oesophagus. Oesophagus मैंने बताया खाना जो है oesophagus में जाता है। Oesophagus के बाद सीधा जाता है किसके पास, stomach के पास। Stomach के पास जैसे ही खाना जाता है तो stomach जो है उसको फर्दर उसको छोटे छोटे पीसेस में जो है वो चेंज करना स्टार्ट कर देता है। मतलब उसका जो है गैस्ट्रिक जूस बनता है stomach के अंदर। गैस्ट्रिक जूस कैसे बनता है? जाहिर सी बात है गैस्ट्रिक जूस जब बनता है जब हम खाना और stomach के अंदर जो वाटर होता है वो और खाना जब मिलते हैं तो एक जूस बनाते हैं जिसको हम गैस्ट्रिक जूस कहते हैं। और फिर ये stomach और liver के पीछे जो है pancreas एक जो है हमारा बॉडी का एक ऑर्गन है जिसके अंदर क्या होता है, pancreas जो है वो क्या करता है, पेनक्रिएटिक जूस बनाता है, ठीक है। पेनक्रिएटिक जूस जो है हमारे बॉडी के अंदर जो फैट न्यूट्रिएंट्स वगैरह जो है तो उससे जो है वो ब्रेक डाउन करता है, ठीक है। और ये pancreas पेनक्रिएटिक जूस बनाता है जो कि liver के पास जो है वो जाता है। Liver क्या करता है, न्यूट्रिशन जितनी भी होती है जो small intestine में बनती है उन सारे न्यूट्रिशन को जो है एक तो एब्जॉर्ब करता है, उसके अलावा जो है बाइल प्रोड्यूस करता है जो कि बाद में गाल ब्लैडर के अंदर जो है वो स्टोर हो जाता है, ठीक है। और liver और pancreas का ज़्यादा इम्पोर्टेंट काम तो नहीं होता है, होता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं होता, लेकिन छोटी क्वांटिटी मतलब स्मॉल क्वांटिटी में जो है इनका digestive system में इम्पोर्टेंट रोल जो है वो प्ले होता है। उसके बाद जो है खाना stomach के बाद डायरेक्ट आता है किसके अंदर? Small intestine के अंदर। Small intestine के अंदर खाना जब आता है तो खाना जो है वो small intestine के अंदर आपको पता है कि जो न्यूट्रिशंस होती हैं, ठीक है, वो Small intestine जो है वो सेपरेट करता है। Small intestine जो है सिक्स मीटर लॉन्ग होता है, मतलब ये बहुत बड़ी साइज़ का होता है, इसीलिए ये जो है एक कोन लाइक स्ट्रक्चर में जो है हमारी बॉडी के अंदर पाया जाता है। इसका मेन रोल क्या होता है कि ये जो खाना हमारी बॉडी के अंदर आता है, Small intestine के पास जब आता है तो ये जो है <clears throat> जितनी भी न्यूट्रिशन की चीज़ें हैं वो जो है एब्जॉर्ब करता है और फिर बाद में जो है वो किसके पास जाती है? liver के पास। ये जो है स्टोर कर कर रखता है न्यूट्रिशन, जैसे मतलब कार्बोहाइड्रेट्स हो गया, प्रोटीन्स हो गए, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, जो न्यूट्रिशंस होती हैं वो Small intestine में रह जाती हैं, लेकिन जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो चला जाता है large intestine में। ये हमारा जो है ये large intestine है। Large intestine लेंथ में तो छोटा होता है, लेकिन विड्थ में जो है वो as compare to small intestine ये बड़ा होता है, इसकी विड्थ जो है वो ज़्यादा होती है, ठीक है। जब large intestine में खाना जो है बिल्कुल सेपरेशन होती है खाने की कि जो न्यूट्रिशन होते हैं वो Small intestine में रह जाते हैं, जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो चला जाता है किसके अंदर? Large intestine के अंदर। Large intestine में जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो चला जाता है और उसके बाद जो है एनस के पास आ जाता है, फिर जो है हमारी बॉडी से पास आउट हो जाता है। इसी तरीके से जो हमारा खाना आया उसको डाइजेस्ट हुआ, वो डाइजेस्ट हुआ, उसके बाद जो है उससे न्यूट्रिशंस बनी है, न्यूट्रिशन स्टोर हुई, स्टोर होने के बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट था वो चला गया large intestine में, उसके बाद हमारी बॉडी से पास आउट हो गया। यही होता है digestive system और digestion इन मैन के इंसान के अंदर जो है digestion कैसे होती है, हम जो खाना खाते हैं वो डाइजेस्ट कैसे होता है। होपफुली आपको क्लियरली हो गई होगी बात और समझ आ गया होगा ये वीडियो। और अभी तक आप लोग अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें और लाइक करें और जो है कमेंट भी करें, और जो जितना हो सके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि न्यू से न्यू वीडियोस जो है आपके लिए आती रहे। Thank you so much, thanks for watching.